कि बहुत ज्यादा अर्णिंग का लालच देने वाले बहुत सारे बिजनेस फेक होते हैं जिसमें आप ठगी का सिकार हो सकते हैं ऐसे बिजनेस आइडियाज से बचें जिससे कि आप सभी लोग दूसरों पर बोज ना बनके आत्म निर्भर बने हलो दोस्तों नमसकार स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ 10 बहुती आसान बहुती कम पैसे में स्टार्ट किये जाने वाले बिजनेस के बारे में हमारे दिब्यांग भाई बहन पेरालिसिस के पेसेंट, इस पैनल कार्ड इंजरी के पेसेंट, कोई भी वेक्त इस बिजनेस को आसानी से सेटप कर सकता है और दिन पर दिन अपने बिजनेस को और अपनी इंकम को बढ़ा सकता है जिससे के आप सभी लोग दूसरों पर बोज ना बनके आत्म निर्भर बनें तो इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखें, ये सभी विजनेस आइडियाज आपके लिए बहुत ही कामके हो सकते हैं और मुझे उम्मीद है कि इनसे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा पैसा ही पैसा होगा तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे आसान और सबसे ज्यादा पॉपलर बिजनेस है जनरल इस्टोर जो कि आप आपके घर वाले बच्चे भी पार्ट टाइम बैट सकते हैं ये जनरल इस्टोर आप अपनी गली में अपने घर में पास के चौराहे पे कहीं पर भी ओपन कर सकते हैं और बहुत ही आसान तरीका है जो भी हमारे पारलेसिस के पेसेंट हैं इस्पानल कार्ड इंजरी के पेसेंट हैं तथा महिलाएं हैं उन सभी लोगों को इन में जो भी चीज़ें बेची जाती हैं या जो भी चीज़ें यहां पर मिलती हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको होम डिलीवरी सेल में लोग दे के जाते हैं तो यह सबसे आसान और सबसे जादा लोग- productive है जो कि जादातर लोग करते हैं यह पर familiar करता है कि आप उसमें कितना इन्वेस्ट्मेंट करते है यह हई आइडिया नंबर वन की बात अर बात करते हैं 가운데 दूसरा इयदिया बीस्षी capita से मिलता जूलता है और यह उन लोगों के लिए है जिन लोगों को डिजिटल चीजों के बारे में नालेज है जिन लोगों ने अच्छी क्वालिफिकेशन की हुई है जिनके पास equipment है internet source है ऐसी सभी सुब्धाओं को यूज करके आप एक digital shop open कर सकते हैं यह भी बहुत आसान है आप अपने घर के कमरे में गली में या चौराहे पे कहीं पे भी इसको सेट अप कर सकते हैं यहां पर आप आनलाइन मनी ट्रांसफर मोबाइल रिचार्ज और ऐसी बहुत सारी सुब्धाओं को देकर अपनी डिजिटल्स आपको बढ़ा सकते हैं इसमें भी अर्णिंग बहुत ही अच्छी होती है और आज कल की आधनिक जिन्दगी में यह बिजनेस सबसे ज्यादा लोग परी हैं दोस्तों तीसरा बिजनेस आइडिया है टूट्सन या कोचिंग सेंटर जो घर पर रहते हैं परलीशिस के पेसेंट हैं उन्होंने अच्छी क्वालिफिकेशन की है आपको अच्छा नॉलेज है और महिलाएं हैं या ऐसे जो भी लोग है इस पनल काड इंजरी की पेसेंट हैं जितने भी ऐसे लोग हैं वो आसानी से अपने घर पे पासपरोस के बच्चों को टूसन या कोचिंग दे सकते हैं और यह एक ऐसी चीज है कि ज्यान बाटने से बढ़ता है और आप इसके साथ में अपने कमाई के जरियों को भी बढ़ कर सकते हैं बहुत सारे लोग इसको पार्ट ताइम बिजनेस भी करते हैं आप सके किसी मेले में पास किसी पार्क में या घर के बाहर या उसी तरीके से कहीं पर भी कोई साउप सेटल कर सकते हैं दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं खिलोने की तथा गुबारों की सौप के बारे में आपको पता है कि आज कल ये सौप बहुत ज़्यादा चल लही है और लोग बच्चों की खुशी के लिए खुब अच्छे खिलोने और बहुत अच्छे गुबारे पार्टी में और बर्तडे में इन सब चीजों में ज़्यादा से ज़्यादा लोग खरीते हैं ये भी आप आसानी से कर सकते हैं दोस्तों अब बात करते हैं पांचवे बजनेस आइडिया के बारे में ये थोड़ा ज्यादा इन्वेस्टमेंट के लिए है इसका आरनिंग भी ज्यादा है लेकिन ये उन लोगों के लिए है जिन लोगों को डिसिबिल्टी थोड़ा कम है और आप अगर अच्छा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप इरिक्सा ले सकते हैं आप इरिक्सा चलाके आसानी से दिन के चार पान सो रुपे कमा सकते हैं और दिब्यांग भाई बहनों को इरिक्सा पर भारी छूट भी मिलती है और आपको पता है कि ये इरिक्सा जो है बिजली से चलने वाला वाहन है आज कल गवर्मेंट भी इलेक्ट्रानिक वाहनों को बह हमारा चटा बिजनेसाइडिया है तो टेल इंग का काम करके आप घर बेठे अच्छा-खासा पैसा कमा सकते हैं यह आपपे डिपेंड करता है कि आप कितना अच्छा काम करते हैं और किस तरीके से काम करते हैं इसमें बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है टाइम का क कर सकते हैं दोस्तों अब हम साथ में और अगले बिजनेस के बारे से बात करते हैं अचार और ज Mormon बनाना यह बहुत ही लोग प्रियों बच thế बहुत सारे लोग जिनको इस चीज के बारे में हुनर आप अचार बनाके डिबों में पैक करके उनका पैकेट बनाके सेल कर सकते हैं बहुत सारे लोग आपका घर से उठा लेंगे या आप इसको आनलाइन या बहुत सारे सुभधाएं हैं उस तरीके से भी बैच सकते हैं टाफी, कैंडी बनाना ये सभी चीजे आज कल बहुत फिरन में हैं आसानी से आप ये बिजनेस कर सकते हैं दोस्तों ये बिजनेस आइडिया आपको कैसे लगे और आप इन में से कौन सा बीजनेस करना चाहते हैं मुझे कमेंट बाक्स में जरूर बढाएं तो चलिए अब बात करते हैं आठ्वे बिजनेस के बारे में ये भी बहुत ही कम इनमेस्टमेंट वाला और बहुत ही ज्यादा लॉग प्री बिजनेस है ये काम भी महिलाएं आसानी से कर सकती हैं जिनको मेकप के बारे में बहुत अच्छा नॉलेज है आप कास्मेटिक की साब कर सकती हैं जिसमें बहुत ही अच्छी इंकम है और आसानी से लोग आपके पास से प्रोड़क्ट खरीद के उसको यूज करेंगे और जिन लोगों को जरूरत हो उनको आप मेकप सर्विस दे सकते हैं ये भी बहुत ही अच्छा बिजनेस है आप बहुत ही आसानी से इसमें अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं और एक काम आप बिल्कुल फ्री कर सकते हैं वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि हमारी सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचें जिससे कि आपको ऐसे ही जानकारी और मोटिवेशन हम आप तक पहुचाते रहें तो दोस्तों अब बात करते हैं नवे बिजनेस आइडिया आज के बारे में नाइन्थ बिजनेस दोस्तों नाइन्थ बिजनेस आइडिया है डेकोरेशन और प्लांट्स ये बहुत ही ज़्यादा पॉपलर बिजनेस है आज कल हम सभी लोग छोटे-छोटे पौधे पसंद करते हैं काफी डेकोरेशन का काम होता है आपने आफिस में रखे देखे होंगे पॉधे और सजावट हर किसी को पसंद होती है और ये बहुत ही ज़्यादा लोग प्री है बहुत ही लोग इसे पसंद करते हैं और बहुत ही अच्छा बिजनेस है इसको आप कम कास्ट से भी स्टार्ट कर सकते हैं और जैसे जैसे आप बिजनेस को expand करेंगे उसी तरीके से आपकी earning भी expand होती रहेगी और अब हम बात करने वाले हैं 10th business idea और bonus tips के बारे में इसमें आपको बहुत सारे option तलासने हैं खुद से जो भी business आप आसानी से कर सकें मैं आपको 2-4 option दे रहा हूँ जैसे कि ठेके का काम है बहुत सारे लोग होते हैं जिसमें डिब्बे की packing का काम होता है या कड़ाई तथा बुनाई का काम होता है ऐसे ही बहुत सारे आपके छेत्र में जो भी सबसे ज़्यादा किये जाने वाले business हों आप उनको आसानी से कर सकते हैं दोस्तों ये सभी lifetime और genuine business मैंने आपको बताए हैं बहुत ज़्यादा earning का लालच देने वाले बहुत सारे business फेक होते हैं जिसमें आप ठगी का सिकार हो सकते हैं ऐसे business ideas से बचें और आप इन में से कोई भी business स्टार्ट करके अपनी जिन्दगी को आसान और खुसाल बनाएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ में सेयर करें ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे comment करके जरूर बताएं तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में